ये बताओ कि कौन सा पक्षी उड़ नहीं सकता जी पिंजरे में बंद पक्षी अरे कमीनों पढ़ाई शुरू कर दो पेपर आने वाले हैं मैडम जी मैं खूब पढ़ा करूँ हूँ चै कुछ भी पूछलो अच्छा फिर ये बताओ कि ताज महल किसने बनवाया जी मिस्त्री अरे गधे मेरा मतलब है किसने बनवाया जी ठेके दार ने बनवाया होगा ओहो क्या करूँ मैं इनका बच्चो देश में साफ सफाई रहनी जी ये अच्छा ये बताओ कि लेट्रिंग किस-किस के घर बनी हुई है जिसके घर बनी है वो हाथ खड़ा करो अरे जंडू तुन अच्छा घुंगरू अब तुम बताओ कि समेस्टर एक्जाम सिस्टम के क्या-क्या फाइदे हैं मैडम जी फाइदा का तो बेरा को ना अच्छा बाकी साल में दो बेजती जुरूर हो जासे ये बताओ कि दो में से दो गए कितने बचे समझ मैं को नहीं आया मैडम जी समझो तुम्हारे पास दो रोटी हैं तुमने वो दो रोटी खा ली बताओ तुम्हारे पास क्या बचा जी सबजी तुम तो नलायक के नलायक ही हो बेर जाओ बच्चो आज मैं तुम्हें जंगली जानवरों के बारे में पढ़ाती हूँ पढ़ाओ जी बच्चो जंगल में अलग-अलग तरहां के जीवजन्तु होते हैं कुछ जानवर अंडे दिया करते हैं और कुछ जानवर बच्चे देते हैं हाँ तु जंडू तुम बताओ कि शेर अंडे देता है या बच्चे अरे जंडू इस मैडम ने यो के पूछ लिया मन तो इसका उत्तर को नि बेरा इव के करू जंडू तर तो इसका तने देडा पड़ेगा ना तो बेजती हो जेगी मैडम जी, सेर तो जंगल का राजा हो से वो चाहे अंडा दे, चाहे बच्चा, सेर की मर जी है? मैडम जी, एक बात बताओ बोलो लोग इंदी इंगलिश में बात करें से मैडम जी, मैडम जी, मैडम जी अच्छा बताओ मैं नंगे पाओ हूँ, इसकी अंग्रेसी बनाओ मैं बताओ मैडम जी, मैं बताओ मैडम जी अच्छा बताओ आई यम उगान